येस, गुड़ इमिंग इस्टुडेंट्स, तोड़े वी आर स्टार्टिंग क्लास 10 चैप्टर नंबर 3rd, Off Expense from English एंड आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं, उसमें ये Off Expense, जो है, ये चैप्टर Francis Beckon के दोरा ये लिखा गया है और इस चैप्टर में हम ये पढ़ना पढ़ेंगे कि हमारे जो जीवन के जो खर्चे हैं, हम जीवन में जो खर्च करते हैं, हम जो Amount को खर्च करते हैं, वो Amount जो है, वो हम कितना खर्च करें, हम किस तरह से खर्च करें, हमें इस तरह से अपने जो खर्चों के अधि हम उनको मेंटेन कर लें, तो हम अपने जीवन में बहुत सक्सिस्फुल हो सकते हैं, यहाँ पर Francis Bacon ने यह समझाया है, अब यह जो चैप्टर है, यह टोटली फोकस्ड है एक्स यह टोटली एक ऐसे है यह और इस ऐसे को हमको उसी तरह से उसको समझना है, इसमें हमको एक सीख मिलती है और वो यह है कि हम अपने जीवन को सफल बनाने के लिए अपने खर्चों को जितना जरूत हो सके, जितनी हम से possibilities बनें, उतना हम उनको कम करें, उतने हम उनको उतने कम खर्चे में अपना काम चलाएं, यदि हम ऐसा करते हैं, तो हमें जीवन में सफलताएं मिल सकती हैं, चलिए हम यहाँ से थोड़े से आगे बढ़ जाते हैं, देखे, हम बात करते हैं, फ्रेंसिस बैकॉन के बारे में, उनका पूरा नाम देखे, यहाँ पर फ्रेंसिस फ्रेंसिस बैरोन, वेरोलम, एंड विसकाउंट, सेंट, यहाँ पूरा नाम था, वस बार्न एट यॉर्क हाउस इं लेंडन, उनका जन्म जो है, यॉर्क हाउस लेंडन में उनका जन्म हुआ था, वेकॉन हैड हैज एज़ूकेशन एट्रिटी कॉलेज, कैम्बरिज, कैम् मेंबर आफ पार्लियमेंट इन 1584, 1584 में वो पार्लियमेंट के मेंबर भी बन गए थे, means वो राजनिती में पॉलिटेक्स में भी रहे थे, उनके जो भी के बात्चीत हुआ गरती हैं, उनके जो भी इंट्रेक्शन होते हैं, उनके बहुत सारे पार्लियमेंट को भी पॉलिस्ट को ले अनने दिखा, and one of his letter was lettered of advice to Queen Elizabeth, means उस समय में 1500 में जब वहाँ पर England की महरानी Queen Elizabeth रही थी, उस समय भी उन्हों उनकी इतनी अच्छी पहुंच थी कि वो उन्हों वो उन्होंने एक advice letter जो है वो Elizabeth को भी वो लेखने का सामर्त वो उन्होंने रखा है, on his literary works, the most important are the essays, उनकी जो literary works दे हम बात करते हैं, तो उन्होंने बहुत सारे ऐसे हैं, जो कि बहुत सारे बहुत ज़्यादा impressive रहे हैं, बहुत सारे ये हमारे लिए ऐसे हैं essays, जो कि हम उन्होंसे बहुत कुछ सीख सकते हैं, his prose style is compact and pro were real, उनकी जो लिखने की जो तरीका है, वो बहुत ज़्या जल्टा रहती है, but pro were real means, उन्होंने जो भी लिखा, वो अर्थ से जोड़ा हुआ लिखा है, इसको अर्थले भी कहते हैं, means वो सामाजिक परिवेस के बारे में, सामाजिक बाते उन्होंने लिखी हैं, लेकिन उनको लिखने का तरीका जो उनका था, वो बहुत compact रहा था, च बहुत ज़्यादा अच्छे ऐसे वो लिखा करते थे, चलिए, हम यहां से थोड़े से आगे बढ़ जाते हैं, देखिए, हम सबसे पहले चेप्टर का सेंट्रल आइडिया के बात, बारे में बात करते हैं, कि आखरी जो चेप्टर ने यह क्या कहना चाहता है, इस ऐसे, यह ऐसे हैं, जो कि हमारे लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है, और अभी से इस तरह की गांट मांद लें, ऐस अभी से समझ जाते हैं, कि हमको अपने जीवन में कम से कम खर्च में अभीक्स अच्छे और अच्छे सच्छा काम करना है, यह जो ऐसे हैं बतात जितने भी मेंटर्स हैं, जितने भी चीज़ें हम उनको कैसे आसाने से, मैनेज कर सकते हैं, आसाने से, उनको मैंटेन कर सकते हैं, एक बहुत बड़े बिचारक रहें, उनका नाम था एलेक्जेंडर पूप, यहाँ पर उन्होंने इस्टेट्मेंट दिया था, इस ओल्ड़ वैकॉन, वैसेस्ट ऑफ मैनकाइंड, यह बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ा समास दरक ऐसा आपके बारे में कहें, कि आप पूरी दुनिया में सबसे बुद्धिमान हैं, यह कहना किसी भी, किसी भी एक, एक बहुत बड़े साहित्यकार के दोरे कहना बहुत बड धिमान व्यक्ति हैं, इन इस ऐसे के अंदर जो क्या लिखा है, वो चीज हम समझते हैं, इन इस ऐसे, कि इंस्टुक्ट इस रीडर्स तू भी दिस्क्रीट इन स्पैंडिंग मनी, उन्होंने इस ऐसे में बताया है, कि जो रीडर्स को ने हैं यहां पर, यहां पर रीडर्स ह कम लोग हैं, तो रीडर्स जो भी उसको पढ़ रहे हैं, उनको यह चीज समझाया है, कि आपको किस तरह से अपने मनी को खर्च करना है, उनको किस तरह से उनको लोगों को मैंटेन करना है, मनी को हम किस तरह से खर्च करके, हम कम खर्च करें और हमारा काम ज्यादा हो जाए, इस तरह से उन्होंने इसको समझाया है उन्होंने क्या कहा है According to him, one should spend only a fixed portion of his income and should personally look after his affairs Means, कोई भी व्यक्ती है सभी के जीवन में खर्चे तो लगे है लेकन कोई भी व्यक्ती है वो अपने खर्चों मैंसे सिर्फ एक portion ही उसको खर्च करना चाहिए एक business वो maintain करना कि मुझे इतने पैसे खर्च करना है और बाकी जो है वो income जो है अपनी उसकी उसको वो maintain कर उसको save करके रखे ताकि उस समय में जो है वो एक अच्छा सा plenty of amount को जमा कर पाए यहां पर उन्होंने बताया है कि हमको कुछ न कुछ deposits जो है करते हुए जीवन में चलते रहना चाहिए क्योंकि विपत्ती के समय में इस तरह के deposits हमारे बहुत काम आया करते हैं उन्होंने ऐसा समझाया है हमारा chapter यहां से start होता है यहां पर हम बात करते हैं सबसे पहले हम step पर start कर रहे है riches are for spending and spending for honor and good action means riches मतलब यहां पर धन है जो धन है वो किसलिए खर्च करते हैं धन तो खर्च करने के लिए होता है riches are for spending वो खर्च करने के लिए money होता है जो धन है हमारे पास है, वो सम खर्च करने के लिए हुआ करता है, and spending for honor, किस के लिए खर्च करते हैं, हम अच्छे कामों के लिए खर्च करते हैं, अच्छे वर के लिए सम्मान पाने के लिए honor प्राप्त करने के लिए हम खर्च करते हैं, तो riches जो हैं, वो खर्च तो होता ही है जीवन में हम खर्च करते ही हैं, लेकिन अच्छे कामों के लिए खर्च करते हैं, या फिर सम्मान पाने के लिए हम पैसे खर्च करते हैं, लेकिन इन्होंने पूश्चन मारते हैं, therefore, extraordinary expenses must be limited, अब यहाँ पर एक extraordinary लग दिया, मतलब ordinary means सामान में, लेकिन extraordinary मतलब असामान में, ज इसको कि हम control करी नहीं रहे हैं, जहां पर हमको एक रुपे खर्च करना चाहिए, वहाँ पर हम एक हजार खर्च कर दें, तो वो क्या कहलाएगा, या सो रुपे खर्च करना, तो भो भी जो है, वो extraordinary खर्च कहलाएगा, इस तहे का जो extraordinary खर्च जो है, वो must be limited, उसको हमको रु यहां पर जो जो लेखक है या जो हम ऐसा कहें कि जो हमारे वैकॉन रहे हैं वैकॉन सहाब जो रहे हैं वो बता रहे हैं कि वर्दी हम ऐसा ना कर पाएं तो फिर हम मैंस कंट्री मनुष्ट का जो सामाई की जीवन है उसमें हम बहुत अच्छा नहीं कर सकते हैं और नहीं हम सुख प्राप्त कर गिंडम ऑफ हैवन मतलब होता सुख जो सुख है जीवन का सुख जो है हमको प्राप्त नहीं हो पाएगा ह हम अपने लाइफ को मेंटेन प्रापर करी किसे नहीं कर पाएंगे हमने अपने खर्चों को मेंटेन नहीं किया तो इसलिए हमें अपने खर्चों को मेंटेन करना बहुत ज़दा जरूरी है चलिए हम थोड़े से और आगे देखते हैं but ordinary expenses ought to be limited अब यहां पर जो वैकॉन है वो क्या कहते हैं कि हमारे पास में सपोर्ज हम extraordinary खर्च करना हमने बंद कर दिया है लेकिन जो हमारे पास में कुछ ordinary expenses है अब ordinary expenses जो हो ही रहे हमको बताए कि वो हो रहोंगे ही है वो खर्च ज में क्या करना चाहिए हमें but ordinary expenses ought to be limited उनको भी हमको limited कर देना चाहिए कि हम इतने समय में इतना खर्च करेंगे में उसका भी हमें हमारे पास में प्रॉपर तरीक से वह और होना चाहिए कि हम कितने खर्च करें कैसे खर्च करें बादम मैंस स्टेट और गवर्न विद सच and views of servants in order to the best show that the will may be less than the estimation abroad ठीक है यहां पर जो वैकोन को क्या कह रहे हैं कि देखिए हमारे जो expense है ordinary expense गो तो होंगे लेकिन हम कौसिस करें कि उनसे भी हमारा खर्च जो कम हो पाए तो हम उसको भी कम खर्च करें उसमें से भी कुछ अधी amount बच रहा है तो हम उसको भी बचाने की कौसिस ऐसा कौसिस करें और एदी कहीं लग रहा देखिए एक चीज इन्होंने कहा है कि हमारे जो servants हैं उन पर अंध्विस्वास ना कर लेंगे तो हो सकता है वो हमारे लिए बहुत दिक्कत दे दें हमारे साथ फ्रॉड कर जाएं तो हमको ऐसा नहीं होने देना है हमें उनका प्रॉपर वयोरा लेते रहना है हमें उनके बारे में पता करते रहना है है और इससे यह भी हो सकता है कि हमारे जो बिल हैं वो और जदा कम हो जाए दी हम उनको प्रॉपर तरीके से विए एक अपनी पैने नजर उस पर डालते रहें तो हम थोड़े से आगे देख लेते हैं बच्छों देखें यहाँ पर और यहाँ पर क्या कहते हैं वेकॉन वो यहाँ पर बता रहे हैं वेकॉन कि यहील ग्यक्ति एइसा सोचे कि मैं इन जर्डके अइस से अंवह input ये जितना वह приним करके वो अफ़ क्मा रहा है उसमें से अधा सब्सक्ति आपें, वो एाज पतामन आइ पाघी त हडिल बचा नहीं पारा है जिर्फ थड़ पारबस पारा है तो वह जदा बहुत कुछ अपना जीवन में अच्छा नहीं कर पाएगा उसे ओर अच्छा करने की लिए क्या करना पड़ेगा और जदा सेविंग्ज करना पड़ेगी तब वो अपने अमाउंट को तब वो अपने जीवन बहुत कुछ अच्छा कर सकता है means यहाँ पर proper expense कम करने की बात यहाँ पर वेकॉन साव कह रहे हैं देखी हम यहाँ से खोड़े से आगे बढ़ गाए हैं यहाँ पर जो वेकॉन साव वो क्या बोल रहे हैं कि कुछ लोग ऐसे रहे हैं जिन्होंने की लोगों पर इस तरह से विस्वास कर ले कि हाँ आप हमारे लिए कुछ नहीं सब चीज़े मैंटेन हो रहे हैं तो हमको ऐसा नहीं करना चाहिए हमें लोगों पर बिल्कुल थोड़ा सा विस्वास रखना चाहिए उनसे चीजों को पूछना चाहिए और वही जो चीज़े हैं हमारे लिए हम उस चीज़ों से को मैंटेन कर सकते हैं जिस प्रकार भी हमारे पास में कोई धाओ हो गया है और धाओ को हम खुला छोड़ देते हैं थीक कभी भी नहीं होता है जब तक कि हम उसके लिए कोई दवाईगी खोज नहीं कर ले जब तक हम उसके लिए प्रयास नहीं करते हैं तब तक चीजें ठीक नहीं होती हैं तो ठीक उसी प्रकार भी हमारे जो उनको भी हमको बिलुकुल प्रॉपर तरीके से देख ध्यान्स पूरबार उसको देखकर उसको मैंटेन करने कोर्षिस हैं करते रहना चाहिए देखें यहां पर और क्या कहते हैं कि he that cannot look into his own state at all कोई ही मतलब को यह कैसा रख्याइब एक्सिकर खरता है ठीक है वह अपने आपको जो चीजों को नहीं देख रहा है वह सारे लोग है और बहुत सारे लोगों को देख नहीं पाता है वो वहाँ पर जाई नहीं पा रहा है, तो उससे का करना चाहिए, उन लोगों को जो एम्प्लॉएर जो हैं उसके, and change them, उनको अचानक सी change कर देना चाहिए, उनको उनकी positions बदल देना चाहिए, उनको या तो दूसरे काम दे देना चाहिए, दूसरी जगह पहुंचा देना चा जो नए जो लोग आएंगे, वो इस चीज़ को बहुत अच्छे तरह से उसमें घपले बगरा, जो problems हैं, वो create वो नहीं करेंगे, वो proper तरह से चीज़ को maintain कर पाएंगे, ऐसा यहां पर, वो कौन के विचार हैं, वो यहांसा कह रहे हैं, कि हमको जो पुराने लोग हैं, या फिर ऐसे लोग जो continue बहुत समय तकाम कर रहे हैं, उनको हमको change करते रहना चाहिए, उनके, उनको हमक ताकि उनको एक ही चीज़ का बहुत सारा knowledge जो है, वो नहीं हो जाने तो कोई mistakes वो करने लगा, यहां पर ऐसा बता रहे हैं, देखें, यहां पर business expenses को maintain करना जरूरी है, पूरी चीज़ें यही हैं, तो इसलिए हमने यहां पर एक view यहां पर आपके लिए उसो किया है, हम यहा हैं, हैज नीड, if he plentiful in some kind of expense, to be saving again in some others. यहां पर बैकॉन बतारी कि बैक्ती है, जिसको जो क्या कर रहा है, जिसको जो है, एक्सपेंस वो करता जा रहा है, बहुत जदा वो एक्सपेंस कर रहा है, ठीक है, सेविंग अगें इन समर्द, जबकी दूसरी, दूसरा एक बैक्ती है, जो कि क्या कर रहा है, जो कि सेविंग and the civil and the like for that is plentifully expensive and of all kinds will hardly be preserved from decade यहाँ पर जो है वे कॉन बता रहे है कि यही कोई दो व्यक्ती है एक ऐसा है जो कि अपने जीवन में बहुत सारा खर्च कर रहा है वो अपने पैसों को सेव नहीं कर रहा है तो अलग-अलग और एक दूसरा व्यक्ति है जो कि अपने खर्चों को प्रॉपर तरीगे से मेंटेन कर रहा है तो एक ऐसा व्यक्ति जो कि खर्चों को अभी कर रहा है जो बहुत सारा अमांट पैसे कमा वीरा लेकिन खर्च भी बहुत सारे कर रहा है तो वो अपने जीवन में बाद में जो है उसको बाद में समझ्या हैं. आएं। ऐसा वे कौन साव? ऐसा यहां पर कह रहे हैं कि हमें overall पैसो को maintain करना चाहिए, खर्चों को proper तरह की से maintain करना चाहिए, खर्चों को proper तरह बॉपर के के से या उनको बदल देना चाहिए या और कहीं भेज़ना चाहिए यह करके भी हम उस चीज़ को मैंटेन कर सकते हैं ओबर ओल यहां पर जो बात की गई है वो खर्चों को मैंटेन करने की बात की गई है देखिए हम थोड़े आगे बढ़ते हैं आगे क्या कहते हैं यह एट कर रहा है यहां पर ये बता रहे हैं यहां पर यह बता रहा हैं वश्वत कर रहा थह तंब अपने आप को हाट कर रहा है ऐधर यहें जो अपने आपको पैसे खर्च कम कर रहा था, वो अपने आपको बचा रहा, वो उसको जो है, बहुत ज़्यदा फायदा मिलेगा, और जो खर्च कर रहा वो उसके लिए बहुत ज़्यदा नुक्षान रहेगा, इसलिए हमको अपने money को बचा कर चलना चाहेगी है, हाँ देख प्रेवल में, हाउसेज में, स्वापिंग में, फूट्स में, कहां क्या, एक एक स्पेंस मैनेजर टाइप का हमें, हमने यहां पर शो किया है आपको, ठीक है, ताकि हम अपने खर्चों को मैंने कर सेगे, आजकल मुबाइल में भी एचीजे मैंने होने लगी हैं, देखे, विस घंडिज्डे उस जोंगे, रिविग दिखू रहे है हैं, कि हमारे दिमाग में बिल्कुल क्लीय करना चाहिए, कि हमको कितना दिखोंह मांवांट है cham मांवांट अंपा स्ट्राउट's फिफिश एहां है है कि हमारे लिए हमारे जो पुराने साथना चाहिए पुरॉट सांट करते हैं, हम बहुत सरी नहीं नहीं चीज़ों को उन से ले सकते हैं, ठीक है, आगे देखती हैं, हाँ, certainly who hath a state of, a state to repair me not despite small things and commonly it is less dishonorable to average petty charges than to stop the petty gettings a man ought to wear rarely to begin charges which once begin with continue but it matters that rather not he may be more magnificent, यहाँ पर जो जो पोएट जो अपने जो ऑथर हैं वो बता रहे हैं कि हमें सा ध्यान दखना चाहिए कि हमें अपने जो खर्चे हैं, उनको छोटे छोटे सपोज हमारे खर्चे हैं तो उनको भी यदि हम मेंटेन कर सकते हैं तो उनको प्रॉपर तरीकिस उनको मेंटेन करना चाहिए, छोटे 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 चीजों में खर्च हमको कम से कम करना चाहिए less dishonorable to average petty charges और यह छोटे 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 जो खर्च होते हैं वो बहुत बढ़े हो जाते हैं और हमको पता ही ने चलता है हमने छोटे-छोटे खर्च में बहुत तारे खर्च amount कर दिया है और मतलब ही हमारे लिए और यदि हम ऐसा करते हैं तो हमारे लिए बहुत ज़दा यह फायदे वाला काम रहेगा में summary of chapter में हम क्या कहेंगे हमें कह सकते हैं कि हमारे जो खर्चे हैं वो हम proper तरीक से maintain करें किसी भी तरह से हम जो है अपने life में कम से कम खर्च करें एदि हमारे जो servants बगरा हैं एदि हमको लग रहा है वो हमारे साथ काम करें हम उनको धाने दे पा रहे हैं तो हम उनको exchange कर दे हैं या फिर उनको हम replace कर दें ताकि वो कोई और दूसरा हमारे यह नुक्सान ना दे सके हैं इसके साथ में हमारे जो पुराने जो हमारे रुवीत के दिवाज हैं उनको भी हम proper देखते रहें उनसे भी कई सारे दिज़ें सीखते हुए चलें यहां पर ऐसा वे कौन सा बतात कामों को कर सकते हैं ओके थैंक यू स्टुडेंट्स